दो तरीके हैं अपनी लाइफ जीने के पहला तरीका मैं बताता हूं आप 20s में हो ये तो जवानी के दिन है ये तो हसने खेलने के दिन है छोड़ो पढ़ाई बढ़ाई एश करो ठीक है ये तरीका है कर सकते हो खूब एश करो दिन में 10 सेल्फी लगाओ इंस्टाग्राम पे लाइक्स गिनो बैठके सारा दिन क्योंकि भई लाइक तो मेरे 25 लाइक आगए मेरे 75 लाइक आगए पार्टी करो रोज दारूपी हो ठीक है नहीं सुनों अभी सुनों पूर पार्टी करो माक्स वाक्स एंट्रेंस एक्जाम छोड़ो यार कुछ ना कुछ तो लाइफ में होई जाता है यह पापा मम्मी बखवास करते रहते हैं मेरी एज है मैं एंजॉय कर रहा हूं एंजॉय करने की एज के साथ गंटे रोज यूट्यूब पे तीन गंटे दिन चैक फ्यूडिया के वीडियो देखो सो जाओ बारा बजे उठो यह लाइफ है सब लोग इसलिए जीना चाहते हैं ना कि आश करेंगे हम अभी कर रहे हैं लोग पागल है जो इतना करियर बना रहे हैं हमने तो यह करोर यह ठीक है फिर पता क्या होगा फिर आप 30 कि हो जाओं गए रोक नहीं पाओगे सब अच्छा के बिल आएगा मैं जिआठ के सारे दोस्ट जिनने करियर की प्लाइनिंग कियोंगी उनके अच्छी नौकरी या लग गई होगे आपके पास नौकरी नहीं है, आप थर्टी के हो गए, आपके ममी बापा जाके हाथ जोड रहे होंगे, भई मेरे बच्चे की नौकरी लगवा दो, आप खुछ जाके बोलोगे, मेरी कोई तो जौब देदो यार, जैसे तर्टी के हो गया हूँ, आप क्या करूँ, तो थर्ट आपके पस कोई पैसे नहीं बचे होंगे, क्योंकि आपने बड़ी सिंपल सी नौकरी की ती, आपके पास अच्छी नौकरी तो थी नहीं, तो एट फॉट्टी पे आपके पास कोई पैसे नहीं है, और बच्चे जा रहे हैं, स्कूल की फीस बढ़ते जा रही है, खर्चे ब जाओगे तो अभी भी उधार चड़ा होगा है पैसे जीरो है फिर आप बुड्डे होने लग रहे हो फिर आपकी वो जो जौब है वो भी चली जाएगी फिर आप रिटायर हो जाओगे रिटायर्मेंट के पास आपके पास पैसे नहीं है अपने बच्चों के आगे हाथ फिल होके वेट करोगे मरना है यह एक जीने का तरीका है पर ट्वेंटी में आपने आश किया है समझे उसके बाद बिल देते रोगे पूरी लाइफ लेकिन ट्वेंटी में बॉस क्या हमने इंस्टाग्राम पर फोटो लगाई जब हॉस्पिटल का इलाज देने के पैसे नहीं हो अना कि मैंने तो लेकिन इंस्टाग्राम की सेल्फी तो बड़ी इच्छी थी यार यह कर सकते हैं यह है प्लान ए या दूसरा ब्लैन बना लो को प्लान भी कि बॉस मैं मैंनत करूंगा 20-30 जम के इतनी मैंनत करूंगा जितनी कि मैंने आज तक अभी की नहीं क्योंकि मुझे अबिस जगा जाना और अभी मौका है अभी वोग ले रहे हैं अभी एक्जाम हो रहें एंट्रेंस आप 40 पर फोना दे सकते हो अभी मेरे को अच्छी जगा जाना अच्छी पोस्ट लानी जो भी आपका सपना है मेरे को करना है वो मैं करूंगा और फिर मीजब सिक्यूर फिर मैं मनी की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी घरवर ठीक हो जाएगा थर्टी में मैं पैसे सेफ करूगा आप थर्टी में पैसे सेफ करोगे अपने असेट्स बनाओगे मुचिल फंड्स लोगे घर लोगे वो इन्वेस्ट करोगे वो और पैसा बना के आपको देंगे एफडी से आपको इंट्रेस्ट आएगा आप फॉर्टी में पहुंचो के आपके खर्चे बढ़ेंगे लेकिन आपके पास इनाफ पैसे हैं सब कुछ हो जाएगा 50-60 तक वो प हो सकती हैं अब आपको चुनना है कि एश वाली लाइफ 20 वाली चाहिए है या 20 के रगड़े वाली लाइफ चाहिए कि कहने की बात यह है कि यह जो 20 का साल है ना दशक यह बहुत इंपोर्टन्ट है यह 30 से 70 तक या तो इसका आपको इसका फल खा सकते हो आप या 30 से 70 तक आप इसका बिल भर सकते हो अब एज जवानी की है एज ऐसी है कि लगता है कि यार सब मस्ती भी अभी करनी है तो समझ नहीं आता क्या करना है इसलिए मैं आपको क्लियर करके दे रहो कूंकि मैं भी 44 का हो जाओं और अब मैंने रिलाइस कि यार यह मेरे जितने बैच में जितने स्कूल में जिनोंने 20 में रगड़ा खाया वह भी टेंचन प्री है और जिनोंने खूब आश की उस तेम पे खूब गूमे बाइक पे इदर उदर वो आज भी धक्के खा रहे हैं और धक्के खाते रहेंगे अब कुछ नहीं कर सकते तो इस तिंग इस फर्स तिंग आ लेंट राइट विच अ मैं आपको डराना नहीं चाता लाइफ के बारे में पर जीवन में कश्ट तो है यह तो गौतम बुद्धा ने का है मैंने नहीं का है लाइफ इस सफरिंग कर दो जीवन में आप सोचते हो थे हम लोगिए चाते हैं कि कश्ट नहूं है मैंनेट करने में कश्ट होता है चाय वह पढ़ाय की हो चाय वह जिम जाना हो चाय कुछ भी करना हो पर कश्ट डाएक तो वही आश जो उसने करी वही उसको बाद में दुख देती है जो चीज लाइफ में आपको खूशी देती है वही चीज आप देखो दुख भी देती है आप 20s में आश करोगे वो बाद में आपको दुख होगा और जो चीज आपको दुख देती है वो बाद में सुख भी द अब क्या फाइदा हुआ सीखने का स्पिरिच्वालिटी वेरा में को लगते हैं पहले सिखानी चाहिए बाद में सीखते हैं जाके जब सब जिन्दगी जी जब बैट के सारा दिन टाटास काये देखने हैं आप क्या सीख रहे हो यार सो कश्ट से बढ़ डरो यह मत सोचो कि यार मेरी लाइफ में तो बड़ा कश्ट है यह एक्जाम मतलब का मैंने क्यूंकि आदा आपका माइंड उसी लिए भाग रहा है आपको यह प्रेपरेशन नहीं करने ही क्यूंकि आपको लग रहा है कौन यह बेडा उठाए मेरे को इससे दूर रहना है लेकिन यही आपको सुख देगा बाद में और जिस चीज से आप भाग रहे हो और आप सोच रहे हो कि आज मुझे सुख मिल रहा है कि मुझे वो काम नहीं करना पड़ रहा है मेरे को दो गंटे और सोने को मिल रहा है मेरे को दो गंटे और पाट तो सोचलो की मुझे करना है, मेर को यह 10 साल जो है आगे करें वेस्ट निकरने है, ऑफ वेस्ट बत करना यह थाइम क्योंकि यह टाइम निकल जाता है, जिसे सैंडग्लास होता ना ऊपर से रेत गिरती रती है यह रुके का नहीं यह चला जाएगा पिक्चरे देखते देखते भी जा सकता है और पढ़ाई करते भी जा सकता है पढ़ाई करना थुझा खश्ट है लेकिन फिर 50 साल आपको बिल देना है यह 50 दाल आपको फल खाने ह I think answer बहुत clear है बड़ यह चाहिज हम भूल जाते हैं एक तो वह यह आदर है